फ्रेंड्स, अब डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को और देखिए हमारी सारी वीडियो अपने मोबाइल में लेटेस्ट अपडेट के साथ। दोस्तों, हमने अपने Mobile App का लिंक अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। दोस्तों, कोई लाखों वर्ष तो कोई हजारों वर्ष पुराना मानता है हिंदू धर्म को, लेकिन आखिर सच क्या है? आइए दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपको कुछ महापुरुषों की जन्म तिथियों के आधार पर बतलाते हैं कि हिंदू धर्म कितना पुराना है। दोस्तों, हिंदू धर्म की पुनः शुरुआत बराह कल्प से होती है। इससे पहले पद्म कल्प, ब्रह्मा कल्प, हिरण्यगर्भ कल्प और महत कल्प बीत चुके हैं। शुरुआत करते हैं गुरु नानक के जन्म से, जो कि पृथ्वी पर 500 वर्ष पहले हुआ था। दोस्तों, सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक का जन्म 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ और 22 दिसंबर पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी को उन्होंने अपने देह का त्याग कर दिया। गुरु परंपरा के सभी 10 गुरुओं द्वारा भारत और हिंदू धर्म रक्षित हुआ। बाबा रामदेव अर्थात 650 साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, बाबा रामदेव का जन्म तेरह सौ बावन ईस्वी में हुआ और तेरह सौ पचासी ईस्वी में उन्होंने समाधि ले ली। द्वारिकाधीश के अवतार बाबा को पीरों का पीर रमसा पीर कहा जाता है। झूलेलाल 1000 साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, सिंध प्रांत के हिंदुओं की रक्षार्थ वरुण देव ने झूलेलाल के रूप में अवतार लिया था। पाकिस्तान में झूलेलाल जी को जिंद पीर और लाल शाह के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म 1007 ईस्वी में हुआ था। गुरु गोरक्षनाथ अर्थात 1100 साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, राहुल सांकृत्यायन के अनुसार महान योगी गुरु गोरक्षनाथ या जिन्हें गोरखनाथ भी कहा जाता है, उनका जन्म आठ सौ पचासी ईस्वी में हुआ था। 19वीं शताब्दी में गोरखपुर में गुरु गोरखनाथ के मंदिर के जीर्णोद्धार होने का उल्लेख मिलता है। गोरखनाथ लंबे काल तक जीवित रहे थे। आदि शंकराचार्य 1200 साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, आदि शंकराचार्य ने हिंदू धर्म को पूर्ण संगठित किया था। उनका जन्म सात सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ था और आठ सौ बीस ईस्वी में उन्होंने मात्र बत्तीस साल की उम्र में अपनी देह छोड़ दी थी। उन्होंने चार पीठों की स्थापना की थी। केरल में जन्म और केदारनाथ में उन्होंने समाधि ले ली थी। वैसे चार मठों की गुरु शिष्य परंपरा के अनुसार आदि शंकराचार्य का जन्म पाँच सौ आठ ईसा पूर्व हुआ था। सात सौ अट्ठासी ईस्वी को जिन शंकराचार्य का जन्म हुआ था वे अभिनव शंकराचार्य थे। सम्राट हर्षवर्धन अर्थात चौदह सौ साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, महान सम्राट हर्षवर्धन का जन्म पाँच सौ नब्बे ईस्वी में हुआ और उनकी मृत्यु छह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ था। माना जाता है कि हर्षवर्धन ने अरब पर भी चढ़ाई कर दी थी, लेकिन रेगिस्तान के एक क्षेत्र में उनको रोक दिया गया। उनका उल्लेख भविष्य पुराण में मिलता है। हर्ष के शासनकाल में ही चीन यात्री ह्वेनसांग भारत आया था। चंद्रगुप्त द्वितीय अर्थात एक हजार छह सौ पचास साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य की उपाधि प्राप्त थी। उनका शासन तीन सौ अस्सी ईस्वी से चार सौ बारह ईस्वी तक रहा। महाकवि कालिदास उनके ही दरबार की शोभा थे।
सम्राट विक्रमादित्य अर्थात 2100 साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, विक्रमादित्य के पिता गंधर्व सेन और उनके बड़े भाई भुरथरी थे। कली काल के 3000 वर्ष बीत जाने पर 101 ईसा पूर्व सम्राट विक्रमादित्य का जन्म हुआ था। उनके काल में हिंदू धर्म ने महान ऊंचाइयों को प्राप्त किया था। वे एक ऐतिहासिक पुरुष थे। आचार्य चाणक्य अर्थात 2300 साल पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, चाणक्य का जन्म 371 ईस्वी पूर्व हुआ था, जबकि उनकी मृत्यु दो सौ तिरासी ईस्वी पूर्व हुआ था। चाणक्य का उल्लेख मुद्रा राक्षस, बृहत कथा कोश, वायु पुराण, मत्स्य पुराण, विष्णु पुराण, बौद्ध ग्रंथ महावंश, जैन पुराण आदि में मिलता है। चाणक्य के समय में ही भारत पर सिकंदर का आक्रमण हुआ था। भगवान महावीर स्वामी अर्थात 2650 वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, जैन धर्म के पूर्ण संस्थापक महावीर स्वामी का जन्म 590 ईस्वी पूर्व हुआ था। वे जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे। उनके काल में भी हिंदू धर्म भारत का प्रमुख धर्म था। उनके काल में ही भगवान बुद्ध ने अपना एक नया धर्म स्थापित किया था, जिसे बाद में बौद्ध धर्म कहा गया। भगवान पार्श्वनाथ अर्थात 2850 वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, भगवान महावीर स्वामी के 250 वर्ष पहले तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ हुए थे। माना जाता है कि उनके काल में हिंदू धर्म भारत का राजधर्म हुआ करता था। पार्श्वनाथ के समय भारत में बहुत शांति और समृद्धि थी। भगवान श्री कृष्ण अर्थात 5000 वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, ऐतिहासिक शोध के अनुसार भगवान श्री कृष्ण का जन्म 3112 ईस्वी पूर्व मथुरा में हुआ था। जैन धर्म के 22वें तीर्थकर अरिष्ट नेमिनाथ भगवान श्री कृष्ण के चचेरे भाई थे। भगवत गीता हिंदुओं का प्रमुख धर्म ग्रंथ है, जो कि महाभारत का एक हिस्सा है। भगवान श्री राम अर्थात 7000 वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, शोधानुसार 5114 ईस्वी पूर्व पृथ्वी पर भगवान श्री राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। प्रभु श्री राम के जन्म के समय आकाश में पुनः वर्षु नक्षत्र के दौरान पांच ग्रह अपने उच्च स्थान में थे। ऋषि वाल्मीकि द्वारा बताई गई यह स्थिति आज से 7131 वर्ष पहले निर्मित हुई थी। वैवस्वत मनु अर्थात 8500 वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, धर्म पुराणों के अनुसार अनुमानित रूप से 6673 ईसा पूर्व वैवस्वत मनु पृथ्वी पर पैदा हुए थे। इन मनु के काल में ही जल प्रलय हुई थी। कई माह तक वैवस्वत मनु और उनके लोगों द्वारा नाव में ही गुजारने के बाद उनकी नाव गौरी शंकर के शिखर से होते हुए जल के उतरने के साथ ही नीचे उतरी। तब फिर से धरती पर मनुष्य का जीवन चक्र पुनः आरंभ हुआ। मथुरा के इतिहास में उनके होने की यही तिथि लिखी गई है।
सम्राट ययाति अर्थात 9000 वर्ष पूर्व हिंदू धर्म। दोस्तों, सम्राट ययाति के प्रमुख पांच पुत्र थे, पुरु, यदु, तुर्वस, अनु और द्रुहु। इन्हें वेदों में पंचनंद कहा गया है। अनुमानित रूप से 7200 ईसा पूर्व अर्थात आज से 9217 वर्ष पूर्व ययाति के इन पांच पुत्रों का संपूर्ण धरती पर राज था। पांचों पुत्रों ने अपने अपने नाम से राजवंशों की स्थापना की थी। यदु से यादव, तरबूज से यवन, द्रुहु से भोज, अनु से मलेच्छ और पुरु से पौरव वंश की स्थापना हुई थी। ययाति प्रजापति ब्रह्मा की दसवीं पीढ़ी में हुए थे। स्वयंभू मनु अर्थात ग्यारह हजार वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, मथुरा के इतिहास के अनुसार स्वयंभू मनु अनुमानित नौ हजार संतावन ईसा पूर्व में हुए थे। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर ऋषभनाथ स्वयंभू मनु से पांचवी पीढ़ी में इस क्रम में हुए। स्वयंभू मनु, प्रियव्रत, अग्निग्र, नाभि और फिर ऋषभ। ऋषभनाथ के दो पुत्र थे, चक्रवर्ती सम्राट भरत और बाहुबली। स्वयंभू मनु को धरती का पहला मानव माने जाने के कई कारण हैं। धर्मशास्त्र और प्राचेत मनु को अर्थशास्त्र का आचार्य माना जाता है। दोस्तों, मनुस्मृति ने सनातन धर्म को आचार संहिता से जोड़ा था। ब्रह्मा अर्थात चौदह हजार वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, अनुमानित रूप से लगभग बारह हजार ईसा पूर्व भगवान ब्रह्मा के कुल की शुरुआत हुई। ब्रह्मा के प्रमुख पुत्र थे मारीची, अत्रि, अंगिरस, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, भृगु, वशिष्ठ, दक्ष, कंदर्प, नारद, सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार, स्वयंभू मनु और चित्रगुप्त। दोस्तों, मारीची के पुत्र ऋषि कश्यप थे, जिनके देवता, दैत्य, दानव, राक्षस आदि सैकड़ों पुत्र थे। दोस्तों, ब्रह्मा को प्रजातियों की उत्पत्ति का श्रेय जाता है। नील बराह अर्थात सोलह हजार वर्ष पहले हिंदू धर्म। दोस्तों, कहते हैं कि लगभग चौदह हजार विक्रम संवत पूर्व अर्थात आज से पंद्रह हजार नौ सौ तेईस वर्ष पूर्व भगवान नील बराह ने इस धरती पर अवतार लिया था। नील बराह काल के बाद आदि बराह काल और फिर श्वेत बराह काल हुए। इस काल में भगवान बराह ने धरती पर से जल को हटाया और उसे इंसानों के रहने लायक बनाया था। उसके बाद ब्रह्मा ने इंसानों की जाति का विस्तार किया और शिव ने संपूर्ण धरती पर धर्म और न्याय का राज्य कायम किया। इससे पहले लोग स्वर्ग या यूं कहें कि देवलोक में रहते थे। हालांकि मानव तब भी था, लेकिन सभ्यता की शुरुआत यहीं से मानी जाती है। दोस्तों, हम इस वीडियो में जो डाटा बतला रहे हैं वह उल्लेखित समय, अनुमानित और पुराणों से प्राप्त किए गए हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म की यह कहानी बराह कल्प से शुरू होती है, जबकि इससे पहले का इतिहास भी पुराणों में दर्ज है, जिसे मुख्य पांच कल्पों के माध्यम से बताया गया है। जम्मू द्वीप का पहला राजा स्वयंभू मनु ही था। चलिए आपको थोड़ी सी जानकारी पीढ़ियों के उल्लेख के बारे में भी दे देते हैं। दोस्तों, ब्रह्मा जी से मारीची का जन्म हुआ। मारीची के पुत्र कश्यप हुए। कश्यप ऋषि से विश्ववान और विश्ववान से वैवस्वत मनु हुए। छह हजार छह सौ तिहत्तर ईसा पूर्व वैवस्वत मनु हुए थे।
वैवस्वत मनु के कुल की चौसठवीं पीढ़ी में भगवान राम अवतरित हुए थे और राम के पुत्र कुश की पचासवीं पीढ़ी में शल्य हुए, जो महाभारत में कौरवों की ओर से लड़े थे। महाभारत का युद्ध तीन हजार ईस्वी पूर्व हुआ था। दोस्तों, प्राचीन ग्रंथों में मानव इतिहासों को पांच कल्पों में बांटा गया है। पहला हेमंत कल्प एक लाख नौ हजार आठ सौ वर्ष विक्रम संवत पूर्व से आरंभ होकर पचासी हजार आठ सौ वर्ष पूर्व तक यह कल्प चला था। दूसरा है हिरण्यगर्भ कल्प पचासी हजार आठ सौ विक्रम संवत पूर्व से इकसठ हजार आठ सौ वर्ष पूर्व तक यह कल्प चला था। तीसरा है ब्रह्मा कल्प साठ हजार आठ सौ विक्रम संवत पूर्व से सैतीस हजार आठ सौ वर्ष पूर्व तक यह कल्प रहा था। चौथा है पद्म कल्प सैतीस हजार आठ सौ विक्रम संवत से तेरह हजार आठ सौ वर्ष पूर्व तक यह कल्प चला था। और पांचवा है बराह कल्प, जो कि तेरह हजार आठ सौ विक्रम संवत पूर्व से आरंभ होकर इस समय तक चल रहा है। दोस्तों, अब तक बराह कल्प के स्वयंभू मनु, स्वरोचिष मनु, उत्तम मनु, तामस मनु, रैवत मनु, चाक्षुष मनु और वैवस्वत मनु के मनवंतर बीत चुके हैं और अब वैवस्वत तथा स्वार्णी मनु की अंतरदशा चल रही है। स्वार्णी मनु का आविर्भाव विक्रमी संवत प्रारंभ होने से 5630 वर्ष पूर्व हुआ था। तो दोस्तों, यह था हमारे धर्म पुराणों के अनुसार कि हमारा hindu dharma कितना पुराना और कितना विशाल है। दोस्तों, चलते चलते हम आपको बतला दें कि इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी पुराण और महाभारत से ली गई थी। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े हुए ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।